मेदीना, मेदीना, मेदीना तुन नभी, मेदीना, मेदीना, that's where I wanna be तो आज हम मदीना शेहर को एकस्ऺलोड करते हैं, क्योंकि मैं यह तिन चार दिन से रुका हुऊ हूँ तो मैंने सुचा कि आज स्छाथ मदीना शेहर को एकस्प्लोड करते हैं अब दिल्टना या रसूल आलाओ या रसूल आलाओ आपक्डाउंड में मीनार दिख रहे हैं यही है मस्जिद नब्वी जो मुसलमानों के लिए दूसरी सबसे पवित्र मस्जिद है मैं भी इसी के अंदर से आया हूँ और फिलाल यहां की मार्केट्स में जा रहा हूँ यह ऐसे शहर है जहां पर एक शहर में आपको सेकड़ों देशों के लोग और सेकड़ों बोलिया सुनने को मिलती है लेकिन सबसे जदा आपको उर्दु ही सुनने को मिलेगी क्योंकि यहां पर इंडिया के लोग काफी ज़्यादा आते हैं अभी मैं भी इन कभूत्रों को दाना डालूँगा देखते हैं कर सालगता है अभी ये ये हमाची को मिलेगी उलाओ ये रसूल ये जदुवतना लठ दाना flux स्कार के लborg को है ये रोड जो आपको मेरे पीछे देखे ये रोड मस्जिद के नीचे से निकल गयाती है यानि कि मस्जिद बनी हुई उसी के नीचे बेस्मेंट में ये रोड निकल गयाती है काफी अमेजिंग बात है इस पर तुम यहां की एक सुपर मार्केट में आ चुके हैं यहां पर बहुत सारा दुनिया बर का सामान मिलता है तो कुछ सामान बत और क्विप्ट हम लोग यहां पर छुदी देंगे तुम्हारत कबरन यहुई हा पिमा कद रसमत हा दीना वरसूल अल्लाह वरसूल अल्लाह दोस्तों वीडियो में अभी जो पाट आप में देखा था वो पिछले दिन का है और यह वाला इस्ता मैं दूसरे दिन बना रहा हूँ फिल्हाल मैं आपने रूम में हूँ और होटल से बाहर जा रहा हूँ मदीना शरीफ में मुझे कम सी कम टाइम मिल पा रहा है इसलिए मैंने जादा वीडियो यहां पर नहीं बनाई है अलग अलग दिनों के कुछ व्लॉक्स जो मैंने बनाए है वो एक ही वीडियो में लगा कर मैं आपको दिखाऊंगा यह हमारा होटल इसी में मैं रुखा हूँ और इस से जर faudra देखते सीधे तो आपको जो मीनार नजर आ रहे हैं यह मस्जित जिसका नाम है मस्जिद नबली इसलिए मैं मदीन श्रीफ है ओँ और इस होटल में मैं रुखा हुआ था जो आपको पीछे देख रहा है काफी बात है इसकी और यहां पर होटेल के नीचे दुकाने बने हों तरह तरह की शॉप्स जिन में सामान आपको हर तरह का मिल जाएगा तो अभी हम यहां टहलेंगे और देखेंगे क्या क्या इंट्रेस्टिंग हमें देखने को मिलता है दोस्तों मैं अब आपको लिच्चत है मस्जिद नबुविश्ट और यह मस्जिद नबुविश्ट यहां पर एक साथ 10 लाख लोग नमाज अदा कर सकते है इसके सभी इरियास को तो मैंने वीडियो में कवर नहीं किया है इसलिए आपको ड्रोन फुटेज से दिखाता हूँ कि यह कितनी बड़ी है कि सब जन्नते हैं निसारे मदीना इसलिए मदीना प्रहों प्राइब से अल्वार प्राइब एकारा कुल्वानाम लेर सूल लाब्ला लेर सुल्भ ल लेर सुल्ला हुद्अ बैसम आयता ओ मांया ओाला डोडत कि और ओमपमा ओना वा के अखब काल है ऋियांसार लृति उयोत भरोड़ी है वे 熟क मांना नतुत कि एल बहांra कि श्तूना ता यामर्जय कि उम मसांद़ेता प्रत आयुत बाला है वोड़ commit श ses लैलाना हैं उ सल्य में अद्धा लगर्ब ज Pr reviewed अधर्वम ले झाल कर दो अधे आद्रा लेनदम का अन्दे म् लन्द्द घर्व रै कि अजि morning लाना ये जर्व बन्नेद्द कर लगरी कैस्द दोर्वा स्या लेक्र है शुल्ड अइदिन बितमादीहा चप्रत कभर नियुहा फिमागद रसमत हादीना वा रसूब आनलूष दोस्तों, मस्जिद के गेट के पास बनी है यह मार्केट यहाँ पर आजके बहुत सारा अढ़न मिलेगा यह मस्जिद के गेट नमबर 7 के पास भी है, ऐसी मार्केट्स यहां पर इसलिए बनी है, क्योंकि जो लोग भी दूसरे देशों से आते हैं, वो अपनों के लिए कुछ गिफ्ट लेकर जाना चाहते हैं, इसलिए यहां पर ऐसी मार्केट्स जगे जगे पर आपको मिल दोस्तों देखा आपने यह थी मार्केट्स जो की काफी बड़ी थी और वहां पर काफी सारा सामान मिलता है, और मैं इस वस इस से बाहर आ चुका हूँ, इसके बगल में जो आप यह बिल्डिंग्स देख रहे हैं, यह मस्जिद कई अरिया है, और अभी मैं चलूंगा, इस जादा चलना पड़ता है, मस्जिद के पासी में उत्तर परश्चिमी इलाके में एक शेल्टर बना हुआ है, ऐसे बहुत सारे शेल्टर पूरे मदीना शरीप में बने हुए थे, और अब भी बने हैं, यह पैगंबर हज़रत मुहम्मद स्लिल्ल्ला अलग सलम के जमाने से ब यहिंना वरसूल वर्सुल लाहा है वर्सुल आला लाहा है ऑुलोब उर्सुलг उल्ब ओन उल्ग धुलो उर्सुल ग्या है काफी खुब्सूरत महाल इस बाग के अंदर का है आप मेरे पीचे जो बिल्डिंग देख रहे हैं ये मस्जिद में है और ये शेल्टर काफी पास बना हुआ है मस्जिद के यहां पर बहुत से तरीके के पेड़ लगे हुए हैं इस शेल्टर में आकर लगता ही नहीं कि हम रेकिस्तान में हैं अब तो काफी सुईधाय हमें मिल जाती हैं लेकिन पहले के लोगों के लिए ऐसे पार्क्स काफी काम के साबित होते थे क्योंकि कड़ी धूप में उन्हें पार्क्स में आकर बहुत आराम मिल जाती थी यर्वी कुलूबन वाफवादिर लफ़ुहु अम्मल बहदी वादी वाफवादिर कुम बिना वंगुत लिया नीम का पेड़ लगा हुआ है काफी हरानी की बात है कि यहां पर भी यह पेड़ हमें देखने को मिल गया जो कि हमारे देश में काफी जादा लगे होते हैं यहां पर काफी सारी बिल्लिया रहती हैं तो उनके खाने बीने के इनतिजाम भी यहां पर किया गया है तो मैं मस्जिद के चारो तरफ इस वक्त भूम रहा हूँ यहाँ पर आपको एक भी घर नहीं देखने को लेगा जी हाँ यहाँ यहाँ पर एक भी घर मस्जिद के आज पास नहीं बना हुआ है केवल होटेल्स बने हुए हैं यहां पर हर तरफ आपको होटल्स दिखेंगे क्योंकि इतने ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं तो मस्जिद के आगपास होटल्स बना दिया गया है और हर होटल के नीचे बहुत सारी शॉक्स और मॉल्स बने हुए है तो चलिए हैं में थे किसी मॉल के अंदर चलते हैं मेरे पीचे एक होटल और इसी होटल के नीचे बना हुआ है एक मॉल और उसके अंदर मैं भी जा रहा हूँ दोस्तों मैं अभी फॉल पे बाहरा चला हूँ और मैं एक नप मस्जिद रभी शरीफ के काफी पात हूँ और अभी मैं इसमें जाँगा इसके बाद आपको दिखाँगा मस्जिद कूबा जो कि इसलाम की पहली मस्जिद है अभी हम वहां भी चलेंगे वहां जाने के लिए में टैक्सी करनी पड़ेगी तो चलें टैक्सी को पकड़ते हैं और चलते हैं मस्जिद कूबा और देखते हैं कि ओक कैसी दिखती है बसे यहां पर सबूतर काफी दाता हूँ रहा है काफी अच्छे लग रही है तो दोस्तों, मैं बस में बैठ चुका हूँ, मस्जिद नभूई से मस्जिद कुबा जाने के लिए और अभी हम पौड़ी दिन में वहां पहुच जाएंगे फिर आपको दिखाएंगे कि दुनिया की सबसे पहली मस्जिद कैसी दिखती है और ये बस काफी कुछ पूला थे, आप देखेंगे लिए ये है इस बस का टिकेट सुनना ये रसून ओिसना झाओना झाला पो अ… फ्लाइ ओवर्स के साइड्स को कुछ इस तरीके से बनाया जा रहा है ताकि इन में भी पेड़ पोदे लगा कर इन्वार्मेंट को और अच्छा बनाया जा सके काफी अच्छा तरीका है तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं अब हम आ चुके हैं मस्जिद कूबा में और अभी इसके अंदर चलेंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसी ही ये मस्जिद इसे इसलाम की पहली मस्जिद कहा जाता है काफी खूबसूरत और काफी बड़ी ये मस्जिद है यहां पर बहुत सारे लोग मतलब जितने भी लोग मदिना शरीफ आते है वो लोग इस मस्जिद में भी ज़रूर आते है तो मैं भी आपको इसके अंदर लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कैसी ही मस्जिद अधदेते बादावते ला नदरी केफ तकर्वकते लिर्सूलिए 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 जलत ऐदिन भी तमादी हा अधदेते लिर्सूलिए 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 लिर्सू से लब और प्रैउल्युल्ण ओस अन्युल्ण इया गर्भ उत्बर वमा खीना एंदसन रूसा आर वह ऐसननन तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो मुझे उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेर कीजिए ऐसी इंट्रिस्टिंग व्लॉग्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकर को दबाए क्या है?